डियर स्टूडेंट, इस video lecture में हम लोग 12th class bihar board की तीसरी Prose A Pinch of Snuff के टॉप Objective Questions Answers को पढ़ेंगे और इस वीडियो में वही Objective क्वेश्चन करवाऊंगा जो कि आपके बोर्ड के एग्जाम में आने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, A Pinch of Snuff is a short story which has been written by. तो यहाँ पे क्वेश्चन आपको ये पूछ रहा है कि जो A Pinch of Snuff ये शॉर्ट स्टोरी है, एक छोटी कहानी है जो कि किनके द्वारा लिखा गया है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी मनोहर मालगांवकर। ठीक है, तो याद रखिएगा A Pinch of Snuff को किसने लिखा है, तो मनोहर मालगांवकर ने। अब यहाँ पे ये क्वेश्चन में आपको दो बातें ध्यान रखना है। कभी-कभी होता ये है कि आपके एग्जाम में ये भी पूछा जा सकता है कि A Pinch of Snuff क्या है, ऐसे है, स्टोरी है या फिर क्या है, ऐसे भी क्वेश्चन आते हैं। तो आप याद रखिएगा A Pinch of Snuff एक शॉर्ट स्टोरी है जो कि मनोहर मालगांवकर के द्वारा लिखा गया है। ठीक है, दूसरा नंबर क्वेश्चन है, who was coming to visit narrator's family. अब यहाँ पे नरेटर क्या होता है, जो आपको कहानी को कह रहा होता है, या फिर आप यूँ कहें कि जो कहानी को लिखता है उसको हम बेसिकली नरेटर कहते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे कह रहा है कि who was coming to visit narrator's family, मतलब नरेटर्स के फैमिली में कौन विजिट कर रहे हैं, कौन आ रहे थे। ठीक है, तो आपको पता है नानू काका आ रहे थे। ठीक है, नानू काका नरेटर के फैमिली में आ रहे थे, किस लिए, मिनिस्टर से मिलने के लिए। तो सेकंड नंबर जो क्वेश्चन है उसका सही आंसर है ऑप्शन सी। अब आपके लिए एक इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है 12th class bihar board के लिए कंप्लीट Notes, जिसको से आप क्विक रिवीजन कर सकते हैं, यानी कम समय में अपने सिलेबस को बार-बार रिवाइज कर सकते हैं। और अगर आप अच्छे से रिवीजन करते हैं तो आपको अपने एग्ज़ाम में बहुत ही अच्छा मार्क्स आपको आ सकता है। और ये जो Notes है ना, बिल्कुल टू द पॉइंट है। कहने का सीधा मतलब कि सेलेक्टेड और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन दिया गया है और स्टूडेंट की भाषा में ये Notes तैयार किया गया है। एकदम ऐसा लैंग्वेज यूज किया गया है जो कि आपको भी बहुत आसान से आप उसे समझ पाएंगे। तो इसे आप ज़रूर डाउनलोड करिए और ये इसका लिंक, डाउनलोड करने का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
तीसरा नंबर क्वेश्चन है, a pinch of snuff is a खाली स्थान स्टोरी बाई मनोहर मालगोनकर। अब यहाँ पे क्वेश्चन आपको यहाँ पे ये पूछा जा रहा है कि जो अ पिंच ऑफ स्नफ है ये किस टाइप की कहानी है, क्योंकि यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है लव, कल्चरल, रोमांटिक, ह्यूमरस। तो यहाँ पे जो ए पिंच ऑफ स्नफ है ये एक हास्य पद, मतलब एक कॉमेडी वाली कहानी है। तो आपका ऑप्शन होगा थर्ड नंबर क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन ए, ठीक है, याद रखिएगा। फोर्थ नंबर क्वेश्चन है, a pinch of snuff has been taken from. अब यहाँ पे जो आपका Prose है ना, जो स्टोरी है अ पिंच ऑफ स्नफ, ये कहाँ से लिया गया है, कौन सा बुक से लिया गया है, ये आपको यहाँ पे क्वेश्चन पूछ रहा है। तो आपको पता होगा ये कहानी लिया गया है contemporary Indian short stories in English. ध्यान से सुनिएगा, contemporary Indian short stories in English एक कलेक्शन है, उसी कलेक्शन से ये कहानी आपका लिया गया है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे आप याद रखिएगा फोर नंबर क्वेश्चन का सही आंसर है option A. Five number question है, a bend in the Ganges has been written by. अब यहाँ पे एक और वर्क्स है, एक और रचना है a bend in the Ganges. अब यहाँ पे पूछ रहा है कि ये किनके द्वारा लिखा गया है, तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट वर्क्स है जिसको लिखा है मनोहर मालगांवकर ने, तो ये याद रखिएगा। फाइव नंबर क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन डी, ठीक है। उसके बाद देखते हैं six number question, Nanu Kaka has come to Delhi to see. अब नानू काका दिल्ली आ चुके हैं किस लिए, तो मिनिस्टर से मिलने के लिए। तो यहाँ पे आंसर होगा ऑप्शन सी, यानी सिक्स नंबर क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी। नानू काका दिल्ली किस लिए जाते हैं, तो मिनिस्टर से मिलने के लिए। क्लियर। सेवन नंबर क्वेश्चन है, who is the son of Sohan Lal Ratiram. ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन पूछता है कि जो सोहन लाल रतिराम है उनका बेटा कौन है या फिर उनके बेटे का नाम क्या है, तो सही आंसर है आपका ऑप्शन बी रतिराम। देखिए यहाँ पे आप बहुत आसान से इसे याद रखिएगा, Ratiram is the son of Sohan Lal Ratiram. जो रतिराम है सोहन लाल रतिराम का सन है, बेटा है। क्लियर। आगे बढ़ते हैं। एट नंबर क्वेश्चन है, Bombay beware has been written by. अब एक और वर्क्स है बहुत ही इम्पोर्टेंट, बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ये मनोहर मालगोनकर के द्वारा ही लिखा गया है। तो आपको यहाँ पे क्वेश्चन वही पूछ रहा है कि जो बॉम्बे बीवेयर है ये किनके द्वारा लिखा गया है, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी मनोहर मालगांवकर। यानी एट नंबर क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन डी।
नाइन नंबर क्वेश्चन है, Nanu Kaka wants to stay for. अब यहाँ पे इस क्वेश्चन को समझिएगा, जब नानू काका मिनिस्टर से मिलने के लिए जब दिल्ली जाते हैं तो वो सबसे पहले कितना दिन के लिए रुकते हैं, मतलब वो कितना दिन रुकना चाहते हैं वहाँ पे। तो आपको जब Prose पढ़ाया गया था उसी समय बताया गया था कि उसकी जो माँ है, जो नरेटर की माँ है, मनोहर मालगोनकर की जो माँ है, वो बताते हैं कि ज़्यादा चिंता ना लो, ज़्यादा चिंता ना करो बेटे, तुम्हारे जो मामा आ रहे हैं ना दो या तीन दिन के लिए ही यहाँ पे रुकेंगे, ठीक है। तो आपका जो यहाँ पे क्वेश्चन है वही क्वेश्चन पूछ रहा है कि Nanu Kaka wants to stay for, मतलब नानू काका वहाँ पे रुकना चाहते हैं तो दो या तीन दिन के लिए, फॉर टू और थ्री डेज, यानी नाइन नंबर क्वेश्चन का सही आंसर है option A. Ten number question, Nanu Kaka took out his cheque and wrote for. अब यहाँ पे क्वेश्चन पूछ रहा है कि नानू काका चेक को निकालते हैं और कितना रुपया वो रोट करते हैं, कितना रुपया उस पर लिखते हैं, कितना का चेक काट कर देते हैं। तो बेसिकली यहाँ पे तो चेक काट कर दिया नहीं जाता उस धोबी को, आगे बताऊंगा subjective वाला क्वेश्चन में इसको डिटेल में, ठीक है। यहाँ पे आप सिर्फ इतना समझिए कि नानू काका अपने पॉकेट से चेक निकालते हैं और हज़ार रुपया का चेक कटता है, तो वही क्वेश्चन यहाँ पे पूछ रहा है। तो टेन नंबर क्वेश्चन का सही आंसर है option C one thousand rupees. Clear. ग्यारहवां नंबर क्वेश्चन है हु सेज दिस लाइन. अब यहाँ पे क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये लास्ट क्वेश्चन, ठीक है, इलेवन नंबर ये क्वेश्चन लास्ट है, लेकिन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट इस मामले में है क्योंकि ये जो लाइन है ना काफ़ी इफेक्टिव है इस स्टोरी में। कहता है हु सेज दिस लाइन, ये लाइन को कौन कहता है? Ministers are two step higher than God. जो मिनिस्टर्स हैं, जो मंत्रीगण हैं, मंत्री जो लोग हैं, वो भगवान से भी, ईश्वर से भी दो स्टेप ऊंचे हैं। तो ये कहते हैं मनोहर मालगोनकर, ठीक है। ऑप्शन डी आपका सही आंसर है, ग्यारह नंबर क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन डी। तो ये थे आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट objective क्वेश्चन। अगर आप पीडीएफ या ई बुक लेना चाहते हैं या फिर प्रतिदिन क्यूज करना चाहते हैं तो आप Birbal Prasad sir Telegram channel को ज्वाइन करिएगा और इस टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहां से क्लिक करके आप ज्वाइन कर सकते हैं। Thanks for watching, bye bye, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।